Telangana के नवनियुक्त सीएम रेवंत रेड्डी बिहार में सुर्खियों में हैं। रेवंत रेड्डी ने इंडिया टुडे के राउंड टेबल कार्यक्रम में बिहारी डीएनए पर विवादित बयान दिया। इस बयान के बाद बीजेपी जहां बिहार में फ्लावर से फायर हो गई, वहीं इंडिया गठबंधन के नेताओं से कुछ बोलते नहीं बन रहा है। पूरे मामले पर अब तेजस्वी यादव की पहली प्रतिक्रिया आई है। हाजीपुर पहुंचे तेजस्वी यादव ने इस पूरे मामले पर क्या कुछ कहा, जरा सुनिए।
रेवंत रेड्डी का जो बयान आपने देखा है कि बिहारियों के डीएनए पर सवाल खड़ा कर रहे हैं, उन्होंने कहा है कि डीएनए उनका बेहतर होता है दक्षिण भारत के लोगों का।
आपने सुना नहीं बयान? जब तक कोई बात हम अच्छे से अपने आंखों से ना देखें, कानों से ना सुने, तब तक इस पर कोई टिप्पा टिप्पणी करना।
तो देखा आपने कि रेवंत रेड्डी के बिहारी डीएनए वाले बयान पर पूरे देश में बवाल मचा हुआ है। वहीं बिहार के डिप्टी सीएम को अंदाजा ही नहीं कि रेवंत रेड्डी ने आखिर बोला क्या है, और क्योंकि उनको अंदाजा नहीं है इसलिए उन्होंने इस पूरे मामले पर कोई टिप्पणी करने से इनकार कर दिया। चलिए अब आपको रेवंत रेड्डी का वो विवादित बयान भी सुनवाते हैं।
मेरा डीएनए Telangana, केसीआर का D N A Bihar. He belongs to Bihar.
Bihar.
Yes, Kurmis. The caste, K C R caste belongs to Kurmi. They have migrated to Vijayanagaram, Vijayanagaram to Telangana.
So the Velma caste is from the outside is what you're saying.
Kurmis.
Kurmis.
In, in, in Bihar and Uttar Pradesh, they are Kurmis. They have migrated to Vijayanagaram, Andhra. From there to here, they have worked with Nizam. That is how they came to Telangana. They are Kurmis in Bihar. Bihar D N A से Telangana डीएनए बेहतर है। मेरा दस जनरेशन को आप ढूंढो, हम Telangana के हैं।
बता दें कि इस पूरे मामले पर आठ दिसंबर यानी आज के दिन बीजेपी पूरे बिहार में विरोध प्रदर्शन करने जा रही है और ऐसे में नीतीश तेजस्वी से कड़ी प्रतिक्रिया की उम्मीद की जा रही थी कि इस बयान की आलोचना नीतीश और तेजस्वी करेंगे, लेकिन लगता है कि इंडिया गठबंधन की एकता को ध्यान में रखकर दोनों ने मामले पर चुप्पी साध ली। बता दें कि दो हज़ार पंद्रह के विधानसभा चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चुनाव प्रचार के दौरान Nitish Kumar के डीएनए पर भी सवाल उठाया था और सवाल उठाते हुए कह दिया था कि मुझे तो इस आदमी के डीएनए में ही गड़बड़ लगता है। तब Nitish Kumar ने नरेंद्र मोदी के दिए उस बयान पर खूब प्रतिक्रिया दी थी और पूरे मामले पर नाखून और बाल काटकर राष्ट्रपति तक को भेजा था। लेकिन अब जब रेवंत रेड्डी ने खुले मंच से सीधे तौर पर Telangana डीएनए को बिहारी डीएनए से बेहतर बता दिया है, तब न तेजस्वी कुछ बोल रहे हैं न नीतीश से कुछ कहते बन रहा है। हाजीपुर से हमारे संवाददाता संदीप आनंद की रिपोर्ट आप देख रहे थे। क्या आपको लगता है कि तेजस्वी यादव ने वाकई ये बयान नहीं सुना होगा या सुनकर भी वो विवादों से बचने के लिए कुछ कहना नहीं चाहते हैं? आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं।